अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में होने वाले भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच रोमांचक महामुकाबले में शामिल होने के लिए दुनिया भर से लोग पहुंच रहे हैं और दोनों देशों के बीच आज दोपहर दो बजे से महामुकाबला शुरू होगा। और इस मैच को लेकर हर देशवासी का जोश हाई है और इसी को लेकर स्टेडियम के बाहर लोगों ने सांस्कृतिक डांस का सुंदर प्रदर्शन किया। वहीं मैच को लेकर सुबह से ही स्टेडियम के बाहर लोगों का भारी जमावड़ा देखने को मिल रहा है। तो बेहद ही उत्साह भरा मैच और सबसे बड़ी बात है कि हर जगह है लोग दुआ कर रहे हैं, दुआओं का दौर। और तस्वीरें आप देखिए, उज्जैन महाकाल के दरबार में भी आज जीत की कामना की जा रही है। तो यूपी के अमरोहा से ये तस्वीरें देखिए, छोटे छोटे बच्चे नमाज अदा करके ये जीत के लिए दुआ कर रहे हैं। और देखिए टीम मजबूत, बेहतरीन प्रदर्शन किया जा रहा है भारतीय टीम की तरफ से। और आज जी हां 20 साल बाद क्या कंगारुओं से भारतीय टीम वही बदला, क्योंकि आपको याद होगा वो 2003 का वक्त जब फाइनल में पहुंचकर भारत को मात दी थी ऑस्ट्रेलिया ने। और आज मौका मिला है वर्ल्ड कप का फाइनल। हालांकि भारतीय टीम बेहद ही शानदार प्रदर्शन कर रही है। तो जी हां, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच आज वर्ल्ड कप का फाइनल। और आपको बता दें कि अहमदाबाद की तस्वीरें देखिए और जोश हाई है पूरे देश का। तस्वीरें अलग-अलग हम आपको लगातार दिखा रहे हैं। और देखिए सांस्कृतिक कार्यक्रम, जी हां, और स्टेडियम के बाहर लोगों का जमावड़ा लगा हुआ है, उत्साह भरा हुआ है पूरे देश में। और देखिए यकीन तो यही है कि वर्ल्ड कप आज हमारी मुट्ठी में होगा। ये अलग-अलग तस्वीरें आप देख सकते हैं और इसे समझा जा सकता है कि देशवासियों में कितना उमंग और कितना उत्साह। और जाहिर सी बात है, भारत ने अब तक एक मैच भी नहीं हारा, तो मजबूत स्थिति में और लगातार शानदार और बेहतरीन परफॉर्मेंस के साथ भारतीय टीम फाइनल मुकाबला के लिए आज पूरी तरीके से तैयार है। तो होटल के बाहर की तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं जहां फैंस का जमावड़ा लगा हुआ है। और आपको बता दें स्टेडियम के बाहर भी सुबह से ही लोग पहुंच रहे हैं और ये कार्यक्रम भी आप देख सकते हैं, सांस्कृतिक कार्यक्रम किया जा रहा है। और आज बेहद खास होगा, आपको ये भी बता दें कि भारतीय वायुसेना की तरफ से एयर शो का भी आयोजन किया जाएगा। यहां तो क्या 20 साल का बदला आज भारत लेगा। और देखिए पूरी उत्साह बरकरार है। 2003 का वो मैच सबको याद होगा जब ऑस्ट्रेलिया ने एक बड़ा स्कोर खड़ा कर दिया था। उस वक्त मुश्किल होता था चेंज करना, लेकिन इस बार आपको बता दें कि दोपहर दो बजे अहमदाबाद में मैच खेला जाएगा। फिर से टक्कर 20 साल बाद ऑस्ट्रेलिया के साथ भारत का, और शानदार जीत की पूरी उम्मीद है क्योंकि भारतीय टीम जो परफॉर्म कर रही है तो फैंस बेहद उत्साहित है। तस्वीरें लगातार हम आपको दिखा रहे हैं।
तो तस्वीरें ये जो आप देख रहे हैं महाकाल, जी हाँ, महाकाल के दरबार में कहते हैं कि जो भी आता है हर मन्नत पूरी होती है और आज दुआओं का दौर जारी है और पूरा देश दुआ मांग रहा है।
आज महाकाल में बहुत अच्छे से प्रार्थना की गई है कि
और ये तस्वीरें आप देख रहे हैं क्योंकि भारत ऑस्ट्रेलिया के बाद आज भिड़ंत होगी, दो बजे से मैच होगा। अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में ये मैच खेला जाएगा और हर जगह दुआओं का दौर जारी है। और ये महाकाल की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। यहाँ भी आज दुआ की जा रही है कि आज वर्ल्ड कप हमारी मुट्ठी में हो।